टीवी इंडेस्टरी की टॉप आक्ट्रस जैनीफर विंगे टीवी इंडेस्टरी का जानभाना नाम है। अपनी दमदार आक्टिंग और खूपसूरती से एक्ट्रसने इंडेस्ट्री में खास जगह बनाई है। जैनिफर आज अपना 37 बोईदी मना रही है आए आज उनके बोईदी पर जानते हैं उनसे जड़ी कच अंसुनी बाते 30 माई 1985 को गोरे गाउं मुंबई में जर्मी जैनिफर छोटे परदी की टॉप अक्टरसेस में से एक है जैनिफर ने अपने करियर की शुरुआज टीवी सीरियल का सौटी जिन्दिकी की से की थी इसके बाद उन्होंने कई सारे टीवी शोज में काम किया आक्टरस के सभी टीवी सीरियल सूपर हिट रहे थे जैनिफर को टीवी की मिस परफेक्शनिस्ट भी कहा चाता है अक्टरस की पर्सनल लाइफ की बात करे तो उन्होंने अपने को स्टार करन सिंग रोवर से शादी की हाला कि उनकी ये शादी ज्यादा दिनों तक नहीं चली और अक्टरस का तलाग हो गया जहां करन सिंग रोवर ने विपाशबासू के साथ शादी कर ली तो वहीं दूसरी तरफ जैनिफर आज भी सिंगल है इस बीच अक्टरस का नाम कई को स्टार्स के साथ जड़ा लेकिन कभी भी जैनिफर ने इस बात पर कोई बात नहीं कही जैनिफर बेपना बेहत कसोटी जिंदगी की और दिल मिल गए जैसे सीरियल्स में अपने आक्टिंग से पहले ही कई लोगों को दिवाना बना चुकी है उन्होंने टीवी की दुनिया पर काफी लंबे टाइम तक काम किया है और अब वो ओटीटी पर भी अपना जलवा दिखा रही है हाल ही में कोई डैम सीजन टू का ट्रेलर रिलीज हुआ है इस शो के पहले सीजन में भी आक्टिंग से फैंस का दिल जीत लिया था वेल आपको जैनिफर की लाइफ से जड़ी ये बाते कैसी लगी लेक्ट असनो इन दी कमेंट सेक्शन वीडियो को लाइक शेर और चानल को सब्सक्राइब करें